Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे UTKARSH SMALL FINANCE BANK के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए कंपनी एक छोटी छोटी बैंक है, मतलब बैंक के साथ वैसे तो बोल दिया जाएगा कि मिड कैप रेंज में है, 5000 करोड़ के ऊपर है ये वो, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए बैंक के हिसाब से एक छोटी कंपनी ही है वो तो, मतलब बस एक फिगर दे दिया गया कि 5000 के ऊपर मिड कैप हो जाती है, बट उसका कोई बहुत ज़्यादा एसेंस नहीं होता है एनालिसिस के अंदर। अब यहाँ पे मार्केट की स्टॉक मतलब स्टॉक की पी देखोगे तो यहाँ पे 15% के आसपास है, सेल्स ग्रोथ यहाँ पे 24% के आसपास है, प्रॉफिट ग्रोथ अनयूजुअली हाई है, उतने लेवल तक सस्टेन नहीं करेगी, बट हमसे पूछोगे तो यहाँ पे कंपनी डेफिनेटली आपको एक सस्ते भाव पे यहाँ पे नजर आ रही है। और स्मॉल फाइनेंस बैंक से भी यूजुअली देखोगे तो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बैंकिंग सेक्टर और फाइनेंसिंग सेक्टर भी अच्छा परफॉर्म करेगा। अब यहाँ पे फिलहाल अगर आरओसी और आरओई देखोगे तो कंपनी की काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिल रही है, आरओई खास करके अच्छी है, आरओ, आरओसी भी थोड़ी सी ऊपर है, और स्मॉल फाइनेंस बैंक में थोड़े से मतलब छोटे लोन्स होते हैं तो थोड़ा सा इनकी रिकवरी रेट भी ठीक ठाक होती है। यहाँ पे नीचे आएंगे प्रॉफिट एंड लॉस में देखोगे तो रेवेन्यू आपका 881 से बढ़ के आज 2500 के आसपास आ रहा है, तो ये एक फिलहाल अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट वाइज देखोगे तो नेट प्रॉफिट यहाँ पे लगातार इंक्रीज हो रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में प्रमोटर्स की होल्डिंग 69, एफ प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी खासी है यहाँ पे एक स्मॉल फाइनेंस बैंक के लिए अगर देखोगे, और प्राइवेट बैंकिंग में थोड़ी सी कम हो जाती है प्रमोटर्स की हो गए, बड़, बड़े कंपनी बड़े होते होते। अब यहाँ पे एफ आई की होल्डिंग 3%, डी आई की होल्डिंग 12% और पब्लिक की होल्डिंग 14% के आसपास की दिख रही है, मतलब हेल्दी पोजीशन है यहाँ पे सबकी, शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छी है यहाँ पे। नीचे आएंगे चार्ट्स पे, इन वाले लेवल्स पे पिछली बार हम लोगों ने डिस्कस किया था कि देखो थोड़ा सा टाइम लग सकता है यहाँ पे ब्रेक करने के बाद, क्योंकि ipo अगर देखोगे तो बहुत कोई ऐसा मतलब शायद कितनी 50 के आसपास लिस्टिंग गेन था क्या, एकदम याद नहीं आ रहा, काफ़ी टाइम हो गया। तो अब जुलाई से अभी तक के अंदर देखोगे यहाँ पे, अ, अक्टूबर तक यहाँ पे कंसोलिडेट किया, अब यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने के लिए हम लोग को मिल रहा है। अब थोड़ा सा वेट करना, अगर यहाँ तक अभी आपने बाय नहीं किया तो थोड़ा सा वेट करें ना, थोड़ा सा मार्केट हो सकता है रिटेस्ट करे या साइडवेज जाए, उसके बाद फिर से आपको एक यहाँ पे ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा, उस केस में यहाँ पे आप लोग बाय कर सकते हो। अभी बाय करोगे तो बहुत बड़ा स्टॉप लॉस लगाना पड़ जाएगा और वो आपके लिए फेवरेबल नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि कोई मतलब मार्केट के अंदर कभी भी कोई चीज़ ये नहीं होती, फिक्स नहीं होती कि यहाँ पे अब ब्रेकआउट मिल गया तो अब ऊपर ही जाएगी। हो सकता है 10% का मोमेंटम देके मार्केट नीचे चली आए, अब मतलब यहाँ से स्टॉप लॉस लगाओगे वैसे भी 13% का होगा, तो मतलब 13% का आपको लॉस लेना ही पड़ेगा अब यहाँ से नीचे आती है तो। मिडवे निकाल नहीं सकते, क्योंकि मिडवे अगर यहाँ तक आ गई और उसके बाद ऊपर चली गई तो फिर वो एक रिग्रेट बन के रह जाएगा। तो ये काम मतलब मार्केट में मेरा हिसाब है कि नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा वेट कर लो यहाँ पे, कंसोलिडेट करके फिर से यहाँ पे ब्रेकआउट आपको नजर आएगा, क्योंकि एक इतनी बड़ी कैंडल बनी है तो थोड़ा सा साइडवेज जाने की कोशिश करेगी मार्केट, या हो सकता है थोड़ा सा नीचे आने की भी कोशिश करे, बट बेटर ये होगा कि मार्केट साइडवेज चले जाए, उस केस में हम लोग को थोड़ा सा जल्दी ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा। पर साइडवेज जाने के बाद थोड़ा बहुत मार्केट परेशान भी करती है, सॉरी मतलब नीचे आने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे परेशान भी करती है, हो सकता है वो ज़्यादा नीचे आ जाए, फिर साइडवेज जाए, फिर ब्रेकआउट दे, तो थोड़ा सा उसमें टाइम ज़्यादा लग जाता है। अगर स्ट्रेंथ है तो साइडवेज कंसोलिडेट करके फिर से ब्रेकआउट दे देगी, तो उसको प्रॉपरली वॉच लिस्ट में रखना, बाइंग करने वाला लेवल अपने लिए मार्क कर लो, यहाँ पे 60.30 लेवल के ऊपर आप लोग बाय कर सकते हो। बट ये प्रॉपर कंसोलिडेशन के बाद हम लोग को बाय करना है, ये नहीं कि मतलब कल ही परसों यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया, आपने कहा कि 630 ब्रेक कर दिया, आप बाय कर लेते हैं यहाँ पे। थोड़ा सा वेट करो, अच्छा पोजीशन फिर से बनाने का मौका मिलेगा यहाँ पे। इसी के साथ फिलहाल अभी चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.